rim defence academy की अनुभवी टीम के साथ अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से rim defence academy ऐप। नमस्कार, आज दोस्तों अपन बात करेंगे rajasthan police sub inspector physical तैयारी करने वाले बच्चों के लिए, जिसमें सबसे पहले फिजिकल तैयारी आपको कैसे करना है, पैरों में दर्द किस कारण से होता है, उसका उपाय क्या है, फिजिकल का आपको डर क्यों लगता है और लास्ट में फिजिकल आपका कब तक हो सकता है। तो इन सारी चीजों पे मैं डिस्कस करूंगा। जो बच्चे पहली बार चैनल पे हैं, जो बच्चे सब इंस्पेक्टर बनने का सपना देखते हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब इंस्पेक्टर की कंप्लीट तैयारी करने के लिए। जो बच्चे नियमित रूप से मेरे स्टूडेंट हैं वो वीडियो को एक बार लाइक करिए और पूरा देखिए, जिसमें हम इन सारी चीजों पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि तैयारी करने के लिए आपके पास दो तीन ऑप्शन हो सकते हैं। पहला ऑप्शन, आप सेल्फ तैयारी कर सकते हो, खुद से भी आप तैयारी कर सकते हो। बहुत बड़ा फिजिकल नहीं है सब इंस्पेक्टर का, सिर्फ आपको एक डर लगता है। बहुत आसान सा फिजिकल है। मैं आपको पूरा प्रोसेस समझा देता हूं कि आपको कैसे करना चाहिए। आप खुद से अगर तैयारी करते हो तो आपको सबसे पहले वार्म अप करना चाहिए। ग्राउंड में जाते ही सबसे पहले वार्म अप के लिए मेरी कुछ एक्सरसाइज है, आपको इसी चैनल पे मिल जाएंगी, प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगी। सबसे पहले वार्म अप करिए, उसके बाद में रनिंग करना है। और रनिंग आपको बहुत फास्ट नहीं करना है, रोज 100 मीटर रनिंग नहीं करना है, आपको धीरे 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 लगभग 3 किलोमीटर की रनिंग रोज करना है। लगभग 15-20 मिनट तक आपको डेली रनिंग करना बहुत जरूरी है। और उसके बाद में दोस्तों आपको ज्यादा जोर देना है, वो एक्सरसाइज करने पर देना है। कुछ एक्सरसाइज है स्टेमिना वाली, उनके वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। वो स्टेमिना बढ़ाने वाली जो एक्सरसाइज है वो आपको 45 मिनट कम से कम रोज करनी है, डेली करनी है और सेट्स के रूप में करना है। इसके बाद आपको एक इवेंट रोज करना है, डेली डेली आपको तीनों इवेंट नहीं करने, चाहे आप बॉयज हैं चाहे गर्ल्स हैं, तीन तीन इवेंट आपके दिए हुए हैं, उसमें से डेली आपको एक इवेंट करना है। 3 दिन बाद में फिर वो इवेंट करना है। एक सप्ताह में आपको दो दो बार इवेंट करने हैं सिर्फ, और एक इवेंट को एक बार या दो बार से ज्यादा एक दिन में नहीं करना चाहिए। तो ये चीज आपको जरूर फॉलो करनी है। अगर आप 100 मीटर रनिंग आज कर रहे हो तो एक बार या दो बार कर सकते हो, उसके बाद में कम से कम 2 दिन का उसमें गैप होना चाहिए, फिर दोबारा आप 100 मीटर कर सकते हो। अगले दिन आप लॉन्ग जंप करिए, अगले दिन आप चिनअप करिए, अगले दिन आप गोला फेंकिए, और उसको बार-बार एक ही चीज को करेंगे तो उसमें हमारा कॉन्फिडेंस भी गिरता है। एक हमारा जो विश्वास है कि मेरे से नहीं हो रहा है, ये इवेंट मेरा कमजोर है, वो और ज्यादा मजबूत होता जाता है बार-बार करने से। तो बार-बार करने से स्टेमिना नहीं बढ़ेगी, स्टेमिना जो बढ़ेगी, जो जादू होगा वो आपका एक्सरसाइज करने से होगा। तो जितनी ज्यादा एक्सरसाइज आप स्टेमिना वाली करेंगे उतना जल्दी आपके इवेंट्स क्लियर होंगे। आपको ये लगता होगा कि हमें इवेंट्स ज्यादा करना चाहिए, स्टेमिना की एक्सरसाइज करने की जरूरत नहीं है, बट वो बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक आपका सांस फूलता है, जब तक आपकी बॉडी में पावर नहीं है, तब तक आप कोई सा भी इवेंट अच्छे से नहीं कर सकते, चाहे 100 मीटर है, चाहे long jump है, चाहे आपका चिन अप है। इसके बाद दोस्तों तीनों ही इवेंट के लिए मेरे अलग-अलग वीडियो मैंने बना के आपको डाल रखे हैं डिस्क्रिप्शन में कि आपको चिन अप कैसे लगाना है, चिन अप आप क्यों नहीं लगा पाते हैं, चिन अप कैसे हम इंप्रूव कर सकते हैं, उसका पूरा एक प्रोसेस है, वो आपको पहले समझना पड़ेगा। वो जब तक आप समझेंगे नहीं तब तक आप चिन अप इंप्रूव नहीं कर सकते। इसी तरह से 100 मीटर में भी यही है कि उसकी पूरी टेक्निक है कि, अ, 100 मीटर दौड़ हमें कैसे करना है, कैसे हमें हाथों को एक्शन करना है, कैसे हमें पैरों को स्टेप्स अलग-अलग रखना है, ये सारी चीजें आपको पहले वीडियो के माध्यम से देख के समझना पड़ेगा। अगर आप सेल्फ अगर आप तैयारी कर रहे हो, अगर खुद से आप तैयारी कर रहे हो, उसके बाद में आप आराम से कर सकते हैं, सारे इवेंट खुद से भी कर सकते हैं। बट आपको अगर मेरे ऊपर विश्वास है, अगर इस, इस चैनल पे विश्वास है, तो आपको सारे वीडियो देख के आप खुद भी कर सकते हो। और जिन बच्चों का अच्छा स्कोर है और डर लगता है, डाउट लगता है, तो वो एकेडमी में जयपुर आके भी कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों एक ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि पैरों में दर्द क्यों होता है। तो बहुत से बच्चे जिन्होंने जैसे ही रिजल्ट आया है अचानक से फिजिकल तैयारी शुरू की है और सीधा बस बिना वार्म अप के अगर आप रनिंग कर लेते हैं, बिना वार्म अप के अगर आप long jump कर लेते हैं, बिना वार्म अप के अगर आप 100 मीटर, अ, रनिंग करके देख लेते हैं, टाइम देख के अगर आप दौड़ते हैं, या सड़क के ऊपर दौड़ते हैं, पक्की रोड पे दौड़ते हैं, या जूते आपके अच्छी क्वालिटी के नहीं है, जूते अगर आपके लेस अगर आपके लूज है, ये कई कारण ऐसे हैं जिनकी वजह से दोस्तों पैरों में दर्द हो सकता है। तो वो सबसे पहले आपको अगर आपके पैरों में दर्द है, चाहे किसी भी प्रकार का दर्द है, स्किन पेन है और किसी प्रकार का दर्द आपके, अ, पैरों में है, तो उसका सबसे पहले आपको कारण पता करना पड़ेगा। और कारण पता करने के बाद फिर उसका उपाय वही होगा कि अगर आपका रोड पे दर्द, दौड़ने से दर्द हुआ है तो आपको कच्चा ट्रैक यूज करना पड़ेगा। अगर आपका जूतों की वजह से पेन हुआ है तो आपको जूते चेंज करने पड़ेंगे। अचानक से अगर आपने long jump किया है तो आपको रेस्ट करके उस दर्द को ठीक करना पड़ेगा। अगर आपने 100 मीटर अचानक किया है तो उसके लिए भी आपको कुछ थाइज की कुछ एक्सरसाइज है वो करने से आप आराम से अपना पेन रिलीफ कर सकते हैं। और उसके बाद में दोबारा जब शुरुआत करते हैं तो आपको धीरे-धीरे करना पड़ेगा। जो पूरा प्रोसीजर जो मैंने बताया ऊपर वाले पॉइंट में, वो अगर आप फॉलो करोगे तो फिर आप आराम से अपने दर्द को हटा सकते हो, पैरों का दर्द ठीक कर सकते हो। साथ ही मेरा एक वीडियो में एक्सरसाइज बताई हुई है कि पैरों में अगर किसी भी तरह का दर्द है तो उसके लिए 5 एक्सरसाइज है, वो वीडियो आप देख लीजिए। और उसको अगर आप सुबह शाम दोनों टाइम अगर वो एक्सरसाइज यूज करते हैं तो आप आराम से अपना पैरों का दर्द गायब कर सकते हैं।
इसके बाद है दोस्तों फिजिकल का डर। ये बहुत बड़ा फोबिया है एक। जब तक आपने पहले से अगर कोई फिजिकल किया हुआ नहीं है तो सबको डर लगता है, ऐसा सबको ऐसा लगता है कि मेरे से भी नहीं होगा, मेरे से भी नहीं होगा, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप तरीके से सही बताए गए अनुसार अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो आप आराम से फिजिकल एसआई का अब भी पास कर सकते हैं। बहुत से बच्चे जो साथ में आरएस की तैयारी कर रहे हैं या दूसरी कोई तैयारी में साथ में लगे हुए हैं, स्कोर बहुत अच्छा है और फिर भी हमें ये लग रहा है कि पता नहीं मैं कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, तो उन बच्चों की जिम्मेवारी rim defence academy लेती है। आपको अगले 15-20 दिन के अंदर आराम से फिजिकल आप कर सकते हैं, चाहे आपने पहले एक दिन भी नहीं किया है, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। आपने अभी भी अगर प्लान नहीं किया है तो आप प्लान कर सकते हैं और आराम से आप मेरे वीडियो देख के भी तैयारी कर सकते हैं। और अगर वीडियो में कोई चीज नहीं समझ में आती है तो आप अकेडमी में आके भी आराम से तैयारी अपनी कर सकते हैं। और आरएस की तैयारी के साथ साथ भी दोस्तों मैनेज किया जा सकता है। बहुत से बच्चे इस चीज से भी डरते हैं कि अगर मैं फिजिकल तैयारी करूंगा तो मेरी तैयारी आरएस वाली मेंस वाली नहीं हो पाएगी। आराम से आप फिजिकल के लिए पूरा दिन नहीं देने वाले हैं, सिर्फ 2-3 घंटे अगर आप फिजिकल में देंगे, बचे हुए 20-21 घंटे में से आराम से आप पढ़ाई का टाइम भी निकाल पाएंगे और दोनों काम आप अच्छे से कर सकते हैं। अभी आप सिर्फ पढ़ाई कर रहे हैं, कहीं ना कहीं आपके दिमाग के एक कोने में ये बात भी चलती रहती है कि मेरा एसआई का भी मेरा अच्छा स्कोर है, अगर मैं फिजिकल भी करूं तो मैं सब इंस्पेक्टर भी बन सकता हूं। और जैसे ही ये बात दिमाग में आती है हमारी पूरी पढ़ाई डिस्टर्ब हो जाती है। अगले 2-3 घंटे के लिए हमारा दिमाग अस्थिर हो जाता है। अगर हम दोनों काम साथ-साथ करेंगे तो हमारा कॉन्फिडेंस अपने आप बढ़ता जाएगा, हम फिजिकल भी अच्छे से करेंगे और पढ़ाई भी अच्छे से कर पाएंगे। पढ़ाई के लिए दोस्तों कोई टाइम लिमिट नहीं होती है। एक आदमी जो पूरे दिन किताब लिए बैठा रह सकता है वो भी कमजोर रह सकता है, और एक जो 2-3 घंटे भी अगर इंटरेस्ट के साथ पढ़ लेता है वो भी अच्छा कर सकता है। तो इस चीज को आपको समझना है और बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है। 2-3 घंटे अगर आप देंगे तो अब भी अगर आपने नई शुरुआत की है तो भी आप कर सकते हैं। लास्ट में है कि फिजिकल आपका कब तक हो सकता है, तो मैं लगातार 2-3 वीडियो में पहले भी ये चीज बता चुका हूं कि फिजिकल कब तक हो सकता है, ये किसी को नहीं पता होता। इसका एक पूरा प्रोसेस होता है, पूरी सारी तैयारियां होती है फिजिकल के लिए। और जो डिपार्टमेंट है, ये पुलिस डिपार्टमेंट जो ये कराने वाला है आपका फिजिकल, ये इसकी मर्जी पे डिपेंड करता है कि ये कितना टाइम अभी और लगा सकते हैं और कब तक ये हो सकता है। बट संभावना ये रहती है कि लगभग एक महीने का टाइम तैयारियों में लग जाता है। पिछली बार ये फिजिकल है वो 25 दिन के अंदर करवा लिया गया था, इस बार संख्या थोड़ी सी ज्यादा है तो और थोड़ा सा 5-10 दिन का टाइम लग सकता है, बट इसी के आसपास फिजिकल होने की पूरी संभावना है। साथ ही अगर आपको फिजिकल से संबंधित और भी कोई जानकारी चाहिए तो आप कभी भी मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस वीडियो में भी आपको अगर कोई डाउट रह गया है तो वो भी आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं।
कि भाग्य कोई लिखा हुआ दस्तावेज नहीं है, इसे तो रोज रोज मेहनत करके लिखना पड़ता है। और सफलता दोस्तों एक दिन में नहीं मिलती है, परंतु मेहनत करने वालों को एक दिन जरूर मिलती है। आप भी अगर तैयारी कर रहे हैं, आपको भी अगर किसी तरह की प्रॉब्लम अगर आप फेस कर रहे हैं तो आप कभी भी अगर जयपुर के आसपास है तो मिलके भी पता कर सकते हैं मेरे से। अगर आप दूर रहते हैं तो कमेंट करके, कॉल करके भी मेरे से कोई भी जानकारी ले सकते हैं। कैसी लगी मेरी दी हुई जानकारी? अगर अच्छी लगी है तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके मुझे भी बताइए कि कितना फायदा आपको इस चैनल से मिल रहा है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, thank you, धन्यवाद। rim defence academy की अनुभवी टीम के साथ अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से rim defence academy app.